नमस्कार रेसिपी मंतरा में आप सबको स्वागत है आज में आप लोग लेकर आए हूँ परफेक्ट छोले और बटूरे की रेसिपी अगर आप फिल बटूरे खाने के सौकीन है तो यह रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी तो चलते हैं आज कीस रेसिपी को बनाने के चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दवा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हां पहला इकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें सबसे पहले हम आटे को गूत के तैयार करेंगे तो इसके लिए एक कोई अब आपको डालना है यहां पसा होना चाल सीजी हुआ हैं आपको डालना है यहां यहां जायर सीजी भला मूप अपहर होचीद सॉची बटूरे हमारे अच्छे नरम बने इसलिए यहाँ पे आपको डालना है दो चम्मच रिफाइन तील अब यहाँ पे आपको डालना है तीन चम्मच दही और ध्यान रखेगा कि जो आप दही इस्तेमाल करें वो दही खटी नहीं होने चीए क्योंकि अकर दही खटी होगी ना त सबसे बड़ा जो गेम है वो आठी काई है क्योंकि अगर आठा अच्छे से नहीं गुतेगा ना तो हमारे जो भटूरे हैं वो सौफ नहीं होंगे और नहीं फूले बनेंगे तो सभी चीज अच्छे से मिक्स हो गई है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका आठा गुतेगे लेकिन हा आठा गूते समें यहां पर मैंने पानी का इस्तेमाल किया है बूर्ट मिन है छी आँहां पर आपको जू पानी का आठा आठा की एक जगा एक फ़ता होने लगा है तो अब आपको क्या करना है कि आठे को एक मिलट तक अच्छे अच्छे से गूद लेना है मिनट आटे को अच्छे से गूदने के बाद आप इसमें एक चमच रिफाइन तेल डाल दे और आटे को अच्छे से चिकना कर ले अब आप इसे ढग दे और ढग के इसे 4-5 घंटे के लिए किसी गरम जगा पर रख दे ताकि आटा हमारा अच्छे तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं जैसे ही तील आपका गरम हो जाए यहां पर एक तेज पत्ता दो छोटी लाइची एक बड़ी लाइची चार से पांच लॉंग आधा चमच साबुत जीरा थोड़ा सा दाल चिनी का टुकड़ा और दो सूखी लाल मर्चे इन सभी को हम तेल म एक बडुनाश, इन इसपे लिएची लोइच को बने लग मीडीयमं फोछी जैसे लिए पीज को तीग बंहा से की सुनेहरी हो ना शुरू हो जाये जैसे ही प्याज आपके हलके सी सुनैरी हो आप यहाँ पे डाल देज़ेगा एक बड़ा चमच अधरक और लैसुन का पेस्ट चाहे तो यहाँ पे आप अधरक और लैसुन को दरदा कूट के भी डाल सकते हैं अदरक लैसन को एक मिनटे हम प्यास के साथ भूल लेंगे ताकि अधरक लैसन के जो कच्छे पन का टेस्ट है वो निकल जाए तो अधरक लैसन यहां हमारा प्यास के साथ अच्छे से भून गया है अब आपके अश्कान विल्कुल धीमा कर दें क्यूंकि यहां पर हमें डालन पाउडर, देर चम्मच धनिया पाउडर डाल दें आप यहां पर एक चम्मच आप यहां पर डाले काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच आप यहां पर डालेगा जीरा पाउडर, एक चम्मच यहां पर मैं डाल रहे हूं कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, यह ज़्यादा बाकी मिर्ची आप अपने हिसाब से कम यह जादा रख सकते हैं अब इसमें डालेंगे स्वात के अनुसार नमक तो मैं यहां पर एक चम्मा से थोड़े से ज्यादा नमक कर इस्तेमाल कर जिए हो अब आप मसालों को दो से तीन मिलेड तक दीमी आज पर ही बुने जैसे ही मसाले आपके अच्छे से भुन जाए आप यहां पर डाल दीज़ेगा तीन मीडियुम साइज के टमाटर, और टमाटर को मैंने यहां पर मिक्सी में पीस के डाला है आप चाहें तो तो टमाटर को बारी काट के भी डाल सकते हैं लेकिन अगर आप टामाटर का पीश दालते है तो ग्रेवी जादा अच्छी बनती है मसाले को आप तब तक भूने जब तक इसमें से तेल अलग होना शुरू ना हो जाए यहाँ पर मसाले हमारे भून के तयार हो गया है मसाले में से तेल अलग होने लगा है और यह बरतन के तले से बिलकुल भी चिपक नहीं रहा है यहाँ पर भून जाए ना आप यहाँ पर भूए हुए चने डाल दीजेगा यहाँ पर मैंने 300 गरम चने लिए है मसाले के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 3-4 मिलियर तक इसे भून लेंगे मसाले हमारे अच्छे से भून गया है तो अब आपको यहाँ पर डालना है पानी चना हमारा उबला हुआ नहीं है इसलिए यहाँ पर आपको डालना है 4 कप पानी सब्जी में अच्छे टेस्ट के लिए यहाँ पर डालिएगा आदा चमच गरम मसाला पाउडर पहले उबाल लेते हैं फिर बनाते हैं लेकिन आज हम इसे बिना उबाले बनाएंगे इससे हमारा समय बच जाएगा और सब्जी बहुत साधिश बिनके तियार होगी तो अब हम कूकर का ढगा देंगे और इसमें पांच सीटी लगनी के लिए छोड़ देंगे गैस का आच आप मीडियम से लो के बीच में रखेगा तेज आच पे अगर सीटी लगाएंगे तो चना हमारा कच्छ रह जाएगा अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे तब तक नहीं खोलेंगे जब तक कि इसका प्रेसर अपने आप निकलना जाए कुकर का प्रेसर निकल गया है तो अब हम चल्साप्ला को च्रह करने के लिए और यह सबजी में हमारा कितना अच्छा कलर आया है तो अब हम चने को चेक कर लेते हैं कि चना हमारा अच्छे से पका है के नहीं तो यह देखे यह कितने आसानी से दब जा रहा है तो यह हमारी सबजी बन के तयार हो गए है चलते हैं भटूरे बनाने के लिए टो यहां पर आठे को rest करते हुए पूरे चार घंटे हो गए हैं तो अब आपको क्या करना है ना कि आठे को एक बार और अच्छे से गूद लेना है ये काफी समय तक नरम बने रहते हैं भटूरे के लिए आठा हमारे याहां गुद के तियार होगया है तो अब हम चलते हैं next process के लिए, अब आप हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लें और इसकी लोईयां तोड़ लें, लोईयों का size आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितने बड़े आप बटूरे खाना पसंद करते हैं, तो मैं यहाँ पे medium size के लोईयां तोड़ रही हूँ, एक लोई को हाथ में लेंगे और दूने हथेलियों के बीच में खुमाते हूए इसके चिकनी लोई बना लेंगे और हाथ में जब आपके थोड़ा सा तेल लगा होगा तो यह जो लोई है वह फटा फट से गोल हो जाएगी और अच्छी चिकनी हो जाएगी अब हम लोई को अब लोई को अब आपके जो बहुत ही आसानी से बिल जाते है नितों अगर आप इसमें तेल नहीं लगाएंगे तो जैसे ही मेलेंगे आपके पूरी जो है वह छोटी हो जाएगी सुगुर के आज के इस वीडियो में मैंने आपको सारे टिप्स बताए हैं जिसके वैसे आपकेट की तरह अच्छे सॉफ्ट और फूले फूले बनके त्यार होंगे पूरी को बेलते समय एक बात का ध्यान रखेगा कि आपको इसे थोड़ा सा मोटा ही बेलना है बहुत ज्यादा इसे आपको पतला नहीं करना है पूरी को बेलने के बाद जब हम जैसे ही बेला ना तो पूरी का साइज थोड़ा सा चोटा हो जाता है यह देखे बटूरे को तलने के लिए मैंने तेल पहले ही से गरम होने के लिए रख दिया था और इसे तलने के लिए तेल आपका बहुत अच्छा गरम होना चाहिए अगर आपको अंदाजा नहीं है तो आप थोड़ा सा दाल के चेक कर लें और यह देखे जैसे ही मैंने पूरी को तेल में डाला इसमें बबल्स आ रहे हैं इसका मतलब तेल हमारा बहुत अच्छे से करम हो गया और थोड़ी देर में उपर उठके आ जाएगा यह देखे तो अब आप यहां पर इसे पलट दे और पलटने के आप इसे तेल में से निकाल लें और निकालने से पहले तेल वाली चंणी को थोड़ी तेर कढ़ाई के कॉर्णर पर रोक लें ताकि जितना एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में वापस चला जाए इसी प्यकार से एक एक करके आप सारे भटूरे को तल के तयार कर लें और जो असली मज़ा है वो तभ ही आता है जब इसे गर्मा गरम चोलो के सांथ सर्फ किया जाए तो चलते हैं अब इसे फटा फट से सर्फ करने के लिए तो गर्मा गरम चोले और बातूरे को देखके आपके मुंह में भी आ गया ना पानी तो सोच के रहें पटा पर से आप इस सब्सक्राइब का जवाब दे सकूँ अब डाले छोले पे थोड़ा सा पारी गटा हुआ प्यास और साती साथ इस पे डाले कटी हुई हरी मिर्ची और यह हमारे छोले भटूरी तयार हैं इंजॉय करने के लिए तो मैं चलती हूं इसका आनंद उठाने अपने परिवार के मिलते हैं एक और नी रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में तब तक के लिए बाई बाई